असलाम लेटकूम विवर्स कैसी है आप सब लोग उमीद करती हूं सब टीक टाक होंगे आज मैं रेसिपी आपके साथ शेयर करने वाली हो वह है चपली कबाब बहुत ही डिलीशेस बनी है आपने स्टेप बे स्टेप सही तरीके से जो है वीडियो को देखना है हमारे पास यह इंगीरियंट्स है कीमा 3kg, रेड चिली पाउडर, साल्ट, टोमाटो 4, अनियन 4, गार्लिक पेस्ट, टू टेबल स्पून हमने जो ली है इसमें जींजर है उसके बाद मैंने जो है इसमें डाला कॉरियंडर, जीरा यह देखे मैंने जो गरम मसाले उनको पहले फ्राइ कर ल अच्छी आती है जब बाहर के मसाली यूज कर रहे हो तो इसकी खास खुश्पून ही आती है उन्होंने बतानी क्या मिला होता है हमें नहीं बता होता है तो खालिस चीज यह है कि आपने घर्मी जो है उसको फ्राइ कर लेना है तो वह अच्छा टेस्ट देता है प्राइ मैंने कर लिया था अब मैं जो मैंने थ्री केजी कीमा में जो है थ्री एक्स जो है वो डाले है उसके बाद यह जीरा था कोरियंडर पिसा हुआ जो हुआ यह थोड़ा से मैंने जिस्ट पर टेस्ट जो है और शान चपनी कबाब मसाला थोड़ा साए किया जादा ने जादाने लिए जींजर पेस्ट है जींजर पेस्ट है और अनार्दाना है पिसा हुआ हम इसमें एड कर देंगे उसके बाद मैंने काउन फ्रॉर एड क काउन फ्रॉर नार्ट से तोलिक आपके कबाब तूटे नहीं है लोग इसमें चैने काटा बी डालते हैं उससे भी तूट रहे होते हैं तो आप इसमें कबाब तो बहत अच्छे से आपके कबाब जो हैं और लो तोटने बीना टोमैटो एंड प्रॉत करने हैं के बरी कटे क कटे हुए लेने आपने कट करने बरी कुल और सबसे एंड में इसको आपने जो है अच्छे से अच्छे करना है वह बड़े अच्छे से आपने करना है ताके वह सारी चीज़े मिक्स हो जाएं मुझे लग रहा था थोड़ा कॉन प्रॉड जो है कम हो रहा था मुझे मैंने सो फ्राइ करके देखा तो वह नहीं हो रहे थी मिक्स तो थोड़ा था मैंने कॉन प्रॉड जो है वन टेबल स्पून और एड कर दिया अब मैं इसको मैरीनेशन के लिए रख दूंकि हमारा कीमा जो है फोर तूफाइव आवर्स के लिए मैंने निक्ट होगा रीज में नॉर्मल तेंप्रेचर पे रिजर नहीं रखेंगे उप्रीजर में रखेंगे यह दिखें इसको मैंने अपनी हैंड पे अपने रख के ना अच्छे से प्रेस करना है और इसको बहुत मोटा मोटा न आपनी मेडियम के कबाब यंद लिए से खाज हो कर कैशे के कबाब हो मज़तादे कबाब और बहुत ही अच्छा टेस्ट आ रहा है उसका कलर भी बहुत अच्छा है तो मैं आप से रिक्रेस्ट करती हूं कि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो सब्सक्राइब करें मेरी चैनल को और मेरी वीडियो लाइक करें अला आफेस्ट